नमस्कार दोस्तों, मैं Anand Kumar आप लोगों का अपने YouTube channel life time learning with Anand Kumar में हार्दिक स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि अभी तक का जो भी हमारा सेशन रहा है, जो भी हमने पढ़ा है, जो भी हमने सीखा है, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। और साथ ही आप लोगों ने जो अपने वैल्यूएबल रिस्पॉन्सेज भेजे हैं उसके लिए आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और आज से हम लोग अपना रीजनिंग शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा inequality का टॉपिक, ठीक है। inequality, जैसा कि हमने पिछले सेशंस में देखा था कि rrb po और rrb clerk दोनों में मिनिमम फोर मार्क्स तो रहते ही हैं, लेकिन मैं मैक्सिमम जो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, पाँच तो रहते ही रहते हैं। किसी भी एग्जाम को उठा लो, अगर inequality आ रहा है तो उससे पाँच क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। तो I think कुछ लोगों को इसके बारे में नॉलेज होगा, थोड़ा बहुत तो नॉलेज होगा, कुछ लोगों को बिल्कुल नहीं होगा जो बिल्कुल सीख रहे होंगे। तो सब लोगों के लिए बिल्कुल बेसिक से लेके अप टू द मार्क हम लोग सीखेंगे कि inequality में क्या होता है। और सिर्फ सीखेंगे ही नहीं, साथ-साथ ये भी देखेंगे कि एग्ज़ाम में कम से कम टाइम में ये पाँच मार्क्स कैसे उठाया जाए। क्योंकि मैंने जहाँ तक आपको दिया था टाइम वन एंड हाफ मिनट दिया था, लेकिन मैं लिख के दे रहा हूँ आपको कि अगर आपने ढंग से पूरा सेशन कंप्लीट किया inequality का, तो लास्ट सेशन जिस दिन होगा उसके बाद आप पेपर उठा के देख लेना, आप उस पर प्रैक्टिस करके देखना, आप देखोगे आपको एक मिनट मैक्सिमम लगेगा वो पाँच नंबर लाने में। और मैं तो ये भी कहता हूँ जिसने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया ना, वो एक मिनट भी नहीं लेगा, थर्टी सेकेंड से फोर्टी फाइव सेकेंड में पाँच नंबर ले आएगा। मैं आपको कह रहा हूँ, आप भरोसा करो और अच्छे से इस सेशन को कंप्लीट करो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं inequality. inequality जो रीजनिंग में होता है वो मेनली तीन साइन पे बेस्ड होता है, ठीक है। कौन-कौन से? नॉर्मली आप लोग वाकिफ होंगे, इसे हम लोग लेस देन कहते हैं, इसे हम लोग ग्रेटर देन कहते हैं और इसे क्या कहते हैं, इक्वल टू। ये बेसिक तीन ही साइन है एक्चुअल में, ठीक है। इसके अलावा जो भी साइन आपको देखने के लिए मिलते हैं वो कंबाइंड रहते हैं या मॉडिफाइड साइंस रहते हैं जो भी, लेकिन बेसिक हमारे पास मेनली यही क्या है, तीन साइन। तो चलिए देखेंगे। नॉर्मली और भी आप लोगों को साइन देखने के लिए मिलता होगा। अगर इन दोनों को लेके देखा जाए तो लेस देन इक्वल टू, इन दोनों को लेके देखा जाए तो ग्रेटर देन इक्वल टू, ठीक है। लेकिन इस लेस देन इक्वल टू का मतलब एक्चुअल मीनिंग क्या होता है? बहुत लोगों को गलतफहमी है कि इसका मतलब ये होता है कि लेस एंड इक्वल, नहीं, ये गलत है। इसका एक्चुअल मतलब होता है लेस और इक्वल, इसका एक्चुअल मतलब होता है ग्रेटर और इक्वल, ठीक है। तो हमें सबसे पहले समझना होगा कि किस साइन का क्या मतलब होता है, क्या वो डिनोट करता है। पॉजिटिव साइंस के साथ साथ हम लोग निगेटिव साइन भी देखेंगे, बताते कि आप लोग ध्यान से देखें और सीखें, ओके। तो देखते हैं आगे।
आइए दोस्तों, हम लोग कुछ पॉजिटिव साइंस देख लेते हैं, एक्चुअल में इनका क्या मीनिंग है और क्या ये कहना चाह रहे हैं। देखिए, ये वाला जो साइन है बाबू, ये साइन का मतलब होता है ग्रेटर देन, ठीक है, क्या होता है? ग्रेटर देन। इसका जो मतलब है जो कि इस तरह होता है, इसका मतलब क्या होता है? लेस देन। ये जो है ये क्या देता है? इक्वल टू। ये देखिए आप, ये ग्रेटर और इक्वल को कंबाइन करके बनाया गया है, लेकिन एक्चुअल मतलब इसका क्या है? इसका एक्चुअल मतलब है बाबू ग्रेटर और इक्वल टू। कभी भी आप लोग गलती नहीं करेंगे कि ग्रेटर एंड इक्वल टू, ये वाली मिस्टेक कभी नहीं करेंगे। और फिर देखिए ये जो हमारे पास है इसका मतलब क्या है? लेस और इक्वल टू। तो ये सारे साइंस जो हैं ये पॉजिटिव साइंस हैं। अगर आप गौर से देखें तो हमारे एग्जाम में मेनली पॉजिटिव साइंस से ही क्वेश्चन आता है, लेकिन अगर किसी एग्जाम में या कभी कभार नेगेटिव साइन पूछा गया है तो हम लोग उसको भी अभी देखेंगे अच्छे से, क्योंकि जब हम लोगों का थोड़ा सा ज़्यादा कोडेड inequality में पढ़ते हैं तब उस निगेटिव साइन का यूज आता है, तो हम लोग उसे भी देख लेते हैं जल्दी जल्दी। आइए आइए अब हम लोग देखते हैं कि निगेटिव साइंस का क्या मतलब है। देखिए कुछ नहीं किया उसने, हमारे पास एक पॉजिटिव साइन था, याद है कौन सा? ग्रेटर देन। उसने कुछ नहीं किया, यहाँ एक स्लैश मार्क दे दिया, तो इसका मतलब हो गया ये क्या है? नॉट ग्रेटर देन। और जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपसे कहा था बाबू कि हमारे पास मेनली तीन ही बेसिक साइन होते हैं, कौन कौन से बाबू? ग्रेटर देन, लेस देन और इक्वल टू। तो याद रखिएगा बाबू, बस एक चीज याद रखिएगा जो मैं अभी कहने जा रहा हूं, जिसको यहां पे कट कर दे वो, जिसको वो कट कर दे, बस उसके बाद जो भी बचा हुआ है वो आ जाता है उसका मतलब। कहने का कि ये ग्रेटर को इसने कट किया, इसका नॉट ग्रेटर देन मतलब है, इसका मतलब हमारे पास तीन ही बेसिक साइन थे, तो इसका अगर पॉजिटिव में अगर आपसे मतलब पूछा जाए या जब आप कोडेड inequality बनाओगे तो इसको चेंज करना पड़ेगा आपको, तो इसका एक्चुअल मतलब नॉट ग्रेटर देन का एक्चुअल मतलब होता है लेस देन और इक्वल टू। क्यों? हमने आपसे कहा था कि हमारे पास बाबू कितने बेसिक साइन हैं? बस तीन, और इसमें से उसने क्या किया, इसको हटा दिया। अगर इसको हटा दिया तो हमारे पास कितने बचे? दो, लेस और इक्वल। और आप लोगों को बहुत अच्छे से मालूम है कि इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, अभी आप लोगों ने देखा है। आइए अब देखते हैं ये क्या है, नॉट लेस देन। जल्दी बताइए क्या होगा इसका, सब लोग जल्दी जल्दी बताइए क्या होगा, ग्रेटर और इक्वल, हाँ या ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं नॉट इक्वल। बताइए अगर इसमें से ये वाला नोट हो गया तो कौन सा बचा बाबू, क्या बचा?
ग्रेटर और लेस। सिंपल बेसिक सेंस लगाना है, तीन में से अगर कोई भी गायब हो जाए तो बचा हुआ अपने आप हो जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं ग्रेटर और इक्वल को अगर इसने कट कर दिया, यानी नाइदर ग्रेटर नॉर इक्वल, यानी ये अगर हो गया तो इसका सिंपली मीनिंग क्या होगा, आप ही सोचो। सिंपली दो जा चुके हैं तो कौन सा बचा हुआ है, लेस। अगर इसने लेस और इक्वल को हटा दिया, यानी नीदर लेस नॉर इक्वल, इसका मतलब अपने आप क्या हो गया, ग्रेटर। हाँ या ना बताइए। तो अगर आप लोगों ने इसके एक्चुअल मीनिंग को समझ लिया है तब फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, और ना हो तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, आप लोग देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। मैं अभी इसे इरेज करता हूं और आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो चलिए ये हो गया इसका बेसिक मतलब। ओके तो बाबू, जब हम लोगों ने अब समझ लिया है कि किसका क्या मतलब है, कौन क्या मीनिंग देता है, उसके बाद हम लोग अब शुरू करते हैं अपना क्वेश्चंस पे आने के लिए। उससे भी पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं। देखिए बाबू, यहाँ पे जो आपके पास साइन था वो क्या था, ग्रेटर, लेस और इक्वल। इक्वल तो है, लेकिन अगर आप गौर से देखो ना बाबू, तो ये दोनों साइन कोई अलग साइन नहीं है, ये एक ही साइन है जिसको पलट कर लिखा गया है। आप गौर से देखो, इस साइड से आप देख रहे हो तो ये क्या है, खुला हुआ मुंह है, यानी ओपन है। ये वाला जो अगर दरवाजा है यानी गेट है अगर, तो ये कैसा है गेट, ये ओपन गेट है। और इस साइड क्या है, यहाँ पे ये दोनों आके क्लोज हो चुका है। सिमिलरली यहां से ये दोनों क्या है, ओपन है, और यहां पे आके क्या हो चुका है, क्लोज। कहने का मतलब अगर आप इस साइन को, इस साइन को अगर इधर से देखते बाबू, तो क्या यही साइन आपको नहीं मिलता, हाँ या ना? तो यानी कि देखने का तरीका सिर्फ अलग है। कहने का मतलब अगर ए ग्रेटर देन बी बोल रहा है तो एट द सेम टाइम ये, ये भी मीनिंग दे रहा है कि बी जो है वो लेस देन किससे है, ए से। तो क्वेश्चन देखिए, अगर बनाने के लिए तो क्वेश्चन दोनों साइन को दिमाग में लेकर चले तो भी बनेगा, लेकिन अगर आपको जल्दी से जल्दी क्वेश्चन बनाना है तो मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा कि ये दोनों साइन में से सिर्फ आप इस साइन को ध्यान में रखना, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ इसी साइन को ध्यान में रखना। सिंपल, अगर कहीं ए ग्रेटर देन बी दिया हुआ है तो ऑलवेज हमें देखना है जिस साइड से हमारा मुंह खुला हुआ है। कहने का मतलब है सिंपल, हमें खुले हुए गेट से यानी ओपन गेट से और किस गेट तक जाना है, क्लोज्ड गेट तक जाना है। अगर आप सिंपल सा बात, अगर मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाऊं अगर आप दो दोस्त हो और एक रेस में दौड़ने वाले हो और जीतने वाले को अच्छा खासा इनाम मिलने वाला है, आप ही बताओ अगर रास्ते में आपको एक रास्ता बिल्कुल खुला हुआ मिलेगा और एक बंद मिलेगा, यानी कि वहाँ एक दरवाज़ा रहेगा, तो आप कौन सा रास्ता अपनाओगे? ऑब्वियसली कौन सा? खुला हुआ। तो हम लोग लेस की बात ही नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ बात किस पे कर जाएंगे? ग्रेटर। जिधर से भी दिखे देखने, जैसे अगर मिल गया सी लेस देन बी, हमें देखने के लिए ये बोलना चाह रहा है कि सी लेस देन बी, हम कभी नहीं, हम देखेंगे always B greater than C, यानी बी के साइड से देखेंगे। ऑलवेज आप क्या करोगे, इस वाले में ऑलवेज इधर से देखोगे और ऑलवेज कहां तक पहुंचोगे, यहां तक। बस इस बात का ध्यान रखना, देखना क्वेश्चन कितना इजीली आपसे सॉल्व हो जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को लग रहा, लग रहा होगा कि अरे क्या सर पढ़ा रहे हैं, क्या बता रहे हैं ये छोटी सी, लेकिन जब क्वेश्चन बनाओगे ना, अगर इस बात को सिर्फ दिमाग में रखोगे, देखना क्वेश्चन आप अपने आप बनने, बनना शुरू हो जाएगा और बहुत जल्दी बनेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात है जल्दी बनेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका क्या मतलब है, कहाँ पे कैसे यूज होगा। ओके, एप्लीकेशन देखते हैं। आइए एप्लीकेशन पे जाने, जैसे कि अगर एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपसे कहूँ A greater than B greater than C less than D, ठीक है, तो आपको बोला गया ए ग्रेटर देन सी क्या होगा। अभी हमने आपको पढ़ाया नहीं है जो मैं आपसे बोलूंगा कि जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। So don't worry, just simple, कहां से कहां जाना है, ए से सी तक। अगर आपको बोले D is less than A, ठीक है, तो आप बाबू ऐसा मत करना क्वेश्चन में कि डी से ए चले जाना। मैं बोल रहा हूं ना, जरूरी नहीं है हमारे लिए कि इस साइन को समझे भी हम, नहीं, भूल जाइए कि कोई लेस देन बी। ऑलवेज किसको याद रखिए, जिस साइड इसका फेस क्या है, खुला हुआ है, उधर से चलना है और कहां पहुंचना है, जहां पे क्लोज है। और इस वाले में किधर से, ए से चलना है और कहां पहुंचना है, सी तक। एम आई क्लियर? चलिए नेक्स्ट, अब कुछ और बातों पे ध्यान देते हैं और उसके बाद एग्जाम्पल करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए, अगर आपको कभी भी, तो अब ये यही हमारा मेन साइन हो गया, तो इस साइन से और कौन-कौन से साइन दिखे थे हमें, ग्रेटर, ग्रेटर, इक्वल, इक्वल। तो इस बात को बिल्कुल अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिए कि इन तीनों का अगर यूज है किसी भी क्वेश्चन में, तो किसका फर्स्ट प्रायोरिटी बनेगा, किसका सेकंड बनेगा और किसका लास्ट बनेगा, ठीक है, बहुत जरूरी है। तो याद रखिएगा दोस्तों, फर्स्ट जो प्रायोरिटी होता है इसका होता है, ठीक है। ये जो देता है ये क्या देता है बाबू, फर्स्ट प्रायोरिटी। दूसरा जो है ये देता है हमारा क्या, सेकंड और सबसे लास्ट में आता है थर्ड। इसीलिए एग्जाम में आप देखोगे कभी भी सिर्फ इक्वल टू का एग्जाम्पल ऐसे नहीं दे देगा, जब आइदर और का केस आएगा तभी उसका एग्जाम्पल देगा, ऐसे नहीं, वो तो बिल्कुल बच्चे वाला क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। इक्वल टू का मतलब ही है, अगर ए इक्वल टू बी बोल रहा है इसका मतलब है जो ए है वही बी है, दो जिस्म एक जान वाली बात हो गई, सिंपल सी बात। यानी बी और ए में कोई फर्क नहीं रहा, अगर ए को बी भी बोलेंगे, बी को ए भी बोलेंगे, कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड प्रेफरेंस कहने का मतलब क्या। जस्ट एक, एक एग्जाम्पल लीजिए, ठीक है, ए ग्रेटर देन बी, फिर greater equal C equals D, अगर ऐसे दिया हुआ है और आपसे यहां पूछा जाता है क्या ए ग्रेटर देन डी सही होगा, तो आप अगर आपसे पूछा जाता है क्या ए ग्रेटर इक्वल डी सही होगा, तो आप क्या आंसर करोगे। बस इसी चीज को समझना है यहां, ठीक है। तो मैंने अभी आपको बताया, अगर तीनों साइन प्रेजेंट हैं तो उसमें से सबसे पहला प्रायोरिटी किसको मिलेगा, ग्रेटर। तो यहां पे तीनों साइन प्रेजेंट है कि नहीं बताओ। अगर है, इसका मतलब है कि ए जो है तीन साइन में से क्या निकल के आएगा, प्रायोरिटी किसको मिल जाएगा, तीनों साइन में से, तीनों साइन से निकल के आ जाएगा ग्रेटर, ठीक है। यानी ए ग्रेटर देन डी क्या है हमारा, बिल्कुल और बिल्कुल सही है। अगर इसी जगह आपसे बोल दे ए ग्रेटर इक्वल डी क्या सही है या गलत है, तो आप क्या आंसर दोगे? तब फिर आप बोलोगे इस जगह पे ग्रेटर ग्रेटर इक्वल इक्वल रहता है तो उसमें से सिर्फ और सिर्फ किसको प्रायोरिटी मिलेगा, ग्रेटर। लेकिन तो, तो इस जगह पे ये वाला जो कंक्लूजन है ये सही है या गलत है, तो आप बोलोगे क्या ये गलत है, ओके। लेकिन जस्ट अभी इसी, इसी वक्त हम लोग दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आपका ये पहला हो गया, दूसरा ग्रेटर इक्वल और इक्वल रहे तो इससे किसको प्रायोरिटी ज़्यादा मिलेगा, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको अगर आपने ध्यान से देख लिया तो कोई भी आपका आसानी से बन जाएगा। फर्स्ट ये, सेकेंड ये, थर्ड ये, तो कोई भी कहीं रहे जो पहले आएगा प्रायोरिटी में वही आंसर होगा, ओके। तो अभी देखिए ये और ये है तो प्रायोरिटी किसको मिलेगा बाबू, ऑब्वियसली इसको, तो इससे क्या निकल के आने वाला है, ग्रेटर इक्वल। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपसे बोलूं तो इसको मैं अभी इरेज कर रहा हूं, ठीक है, तो आप लोग देख लेना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपसे बात करूं तो देखिए, अगर A greater equal B greater equal C equal D है तो बताइए ए ग्रेटर इक्वल डी सही होगा या ए ग्रेटर डी सही होगा, कौन सा सही होगा?
तो आप क्या बोलोगे बाबू, देखिए तो ये साइन है, ये साइन है, ये साइन है, है कि नहीं? ये तीनों साइन है तो बताइए ये दोनों रहता है तो इसमें से किसको प्रायोरिटी मिलती है? ऑब्वियसली ग्रेटर इक्वल, तो ये सही होगा। क्या ये सही होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये कभी भी सही नहीं होगा। यही बात आपको समझना है, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे वापस से और देखते हैं एक और, ठीक है। आइए, अगर सिंपली बताइए बाबू, अगर ये ग्रेटर है और यहाँ इक्वल है तो बताइए तो जल्दी से कि क्या निकल के आएगा यहाँ से, जल्दी बताइए तो ग्रेटर इक्वल में किसको प्रायोरिटी मिलने वाली है? ग्रेटर को। तो चलिए मैं यहाँ कुछ नहीं करता हूँ, मैं यहाँ मिटा देता हूँ और आपसे सेम कंक्लूजन पे आंसर पूछ देता हूँ। जल्दी बताइए क्या होगा। सिंपली आप बोलोगे ये तो बिल्कुल गलत हो जाएगा सर, और ये दोनों रहता है तो इसमें से प्रायोरिटी किसको मिलती है? ए ग्रेटर देन डी। हाँ या ना, जल्दी बताइए। यानी कि ये हो गया। अब अगर मैं चौथा बात करूं, ग्रेटर ग्रेटर इक्वल है, तब किसको प्रायोरिटी मिलेगा? सो सिंपल ना, ये दोनों है तो अभी इसमें पहला प्रायोरिटी किसका है? ऑब्वियसली इसका, इसका मतलब इसी को मिलेगा ना। तो अब मैं यहाँ पे फिर वापस चेंज कर देता हूँ और मैं यहाँ कर देता हूँ कुछ इस तरह का क्वेश्चन, और मैं इसी क्वेश्चन में आपसे पूछ देता हूँ अब इन दोनों में से कौन सा बात सही है और कौन सा बात गलत है। जल्दी बताइए। तो ए से डी तक जाना है और सिंपली इधर से गेट खुला हुआ है तो इस साइड से ही जाएंगे, गलती से भी इस साइड से नहीं जाएंगे। सो इधर से शुरू किया, खुला हुआ है, खुला हुआ है, खुला हुआ है, डी तक पहुंच सकते हैं। चलिए ये वाला साइन, ये वाला साइन, ये, ये इन दोनों में प्रायोरिटी किसको मिलती है बाबू? ऑब्वियसली इसको। So this is the correct answer and this is the wrong answer. Am I clear? मुझे लगता है हम लोगों ने ऑलमोस्ट सारे इससे जो बन रहे थे, या फिर और भी कुछ हो सकता है तो जो भी है, लेकिन मेनली, मेनली जो है हमारा ग्रेटर, ग्रेटर इक्वल और इक्वल, इन तीनों को समझना है। क्वेश्चंस तो बहुत सारे बनाएंगे हम लोग, उसके लिए टेंशन मत लीजिए, ठीक है। सो ये था हमारा बेसिक जो भी इसका inequality का है, इसको अगर समझ लिया तो क्वेश्चन आपसे कोई भी नहीं छूटेगा, ठीक है। और ऑलवेज याद रखिएगा बाबू, ऑलवेज मैं बार-बार कह रहा हूँ, ऑलवेज खुले हुए गेट के साइड से जाना है और कहाँ तक जाना है? बंद गेट तक, ठीक है। कहाँ तक जाना है? बंद। इधर से जाना है, उधर से नहीं आना है, चाहे जैसे भी। अगर इसी जगह मैं क्वेश्चन आपसे पूछ दिया होता, बाबू मुझे बताओ डी लेस देन ए क्या सही होगा, ये वाला स्टेटमेंट है, क्या सही होगा या गलत होगा? सिंपल आपसे पूछता, बताइए क्या होगा आंसर। तो आप ही देखो, इस बार डी से ए तक जाओगे या ए से डी तक, सबसे पहले आप ये डिसाइड करोगे। आप लोगों को लग रहा होगा ये बड़ी बचकानी सी बातें हैं, लेकिन मैं कह रहा हूं जब बड़े-बड़े क्वेश्चन आते हैं तो यही काम आता है और झट से क्वेश्चन का आंसर निकल के आ जाता है सामने, ठीक है। तो डी से ए तक जाओगे या ए से डी तक आओगे? ऑब्वियसली सबसे पहला काम ए से डी तक जाएंगे, और ए से डी तक जाने में देखिए खुला हुआ है मुंह, खुला हुआ है, ए से डी तक, और ये दोनों साइन में से कौन सा निकल का निकल के आता है? Greater than, so A greater than D.
सही है, हाँ या ना? तो ये बात अगर आपको समझ में अच्छे से आ गई तो आगे अभी हम लोग और भी एग्जाम्पल देखेंगे और सीखेंगे कि कैसे कैसे इसे बनाना है। ओके, चलिए देखते हैं। आइए बाबू, अब हम लोग थोड़ा कुछ सिंपल सिंपल एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, नहीं तो कहेंगे कि वो तो बताया ही नहीं सर आपने। ठीक है, देखिए तो मैंने तो इन तीनों साइन का मिक्सचर का एग्जाम्पल आपको दिखाया। अगर कभी ऐसा मिला बाबू, A A greater than B greater than C greater than D, और आपसे पूछता है, ये अगर स्टेटमेंट है और आपसे कंक्लूजन में पूछता है कि ए ग्रेटर देन डी सही होगा या गलत, सी लेस देन ए सही होगा या गलत, आपसे अगर सिंपली ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप क्या आंसर करोगे? तो याद रखिए बाबू, जब ये क्वेश्चन सिंपल एक ही साइन दिया रहता है तो उसमें तो कोई परेशानी है ही नहीं, इसीलिए मैंने उसे स्टार्टिंग में बताया नहीं, फिर सोचा बता दूं। ठीक है, तो देखिए, तो सिंपल ये तो फिक्स है कि एक साइन है तो यही साइन दिखेगा। अब इसमें ए से डी तक जाना है, बिल्कुल गेट खुला हुआ है डी तक, बिल्कुल सही है। अब यहाँ सी से ए तक जाओगे या ए से सी तक, जल्दी बताओ। ए से सी तक, याद रखिए ऑलवेज खुले हुए के साइड से देखेंगे, बंद तक जाएंगे। ओके, तो ए से सी तक अगर देखना है तो देखिए, तो ए से सी तक खुला हुआ है, यस इधर भी खुला हुआ है, इसका मतलब ये भी क्या है, बिल्कुल सही, हाँ या ना। इसी में क्वेश्चन में क्या कर दूं मैं, कुछ नहीं, ठीक है। आप लोग फटाफट अगर ज़्यादा जल्दी लगे तो इसको रोक कर आप लोग कॉपी कर लो, ठीक है, मैं इसे इरेज कर रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट, ए यहीं पे मैं साइन चेंज कर दूं। अब मैं आपसे पूछूं A greater than D, D less than equals to A, दोनों में से कौन सी बात सही है और कौन सी बात गलत है, आप ही बताइए। तो चलिए ए से डी तक जाना है बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे कौन सा साइन है, सिर्फ सिर्फ ग्रेटर और इक्वल है, सो ग्रेटर वाला गलत हो, ये फॉलो नहीं करेगा। ओके, इसका मतलब क्या है बाबू, हमने स्टार्टिंग में ही देखा है, इसका मतलब होता है आइदर ग्रेटर और इक्वल। ये नहीं कि एकदम ये अगर साइन दे रहा है ना बाबू, अगर ये साइन दे रहा है इसका मतलब होता है डेफिनेटली ग्रेटर। क्या इसका मतलब डेफिनेटली ग्रेटर होता है? नहीं, इसका मतलब डेफिनेटली ग्रेटर होता है और इसका मतलब क्या होता है, आइदर ग्रेटर और इक्वल, दोनों बातें अलग अलग है ना, तो आप इसको फॉलो नहीं करवाओगे। ओके, फॉलो यहां पे देखते हैं इसको। अब डी से ए जाओगे या ए से डी, सबसे पहले डिसाइड करो कहां से आओगे, ए से डी तक। ए से डी अगर आ रहे हो तो देखो तो ए से डी तक के लिए सारा ग्रेटर और इक्वल, ग्रेटर और इक्वल है कि नहीं, सो ए से डी ये वाला बात समझ में आई कि नहीं। और मिक्सचर वाला फिर एक आपने देखा ही है अभी जस्ट, अभी इससे पहले हमने मिक्स, जो मिक्सिंग वाला था वो हमने किया ही है। तो ये बेसिक हो गया हमारा एग्जाम्पल। अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल पे काम करते हैं, फटाफट देखते हैं कि हमसे क्वेश्चन सिंपल सिंपल बनते हैं या नहीं बनते हैं। ओके, चलिए देखें।
चलिए मैं ऐसे ही रैंडमली एक क्वेश्चन देता हूं आपको। A is greater than B greater than equals to C। अच्छा एक और बात, अगर किसी बाबू को ये मन में आ रहा होगा अच्छा सर ग्रेटर तो देखने के लिए मिल रहा है, ग्रेटर इक्वल भी देखने के लिए मिल रहा है, ये सर इक्वल किधर घूमने गया है, चलिए वो कब दिखेगा आपको, वैसा एग्जाम में कभी क्वेश्चन बाबू आता नहीं। स्टेटमेंट अगर दिया हुआ है A equals to B equals to C equals to D, तब आपका कंक्लूजन यहाँ पूछ दिया जाए कि A equals to D सही है या गलत है, या पूछ दिया जाए C equals to B सही है या गलत है, तब और सिर्फ तभी ये वाली बात क्या होती है सही, क्योंकि सारे के सारे क्या है बाबू इक्वल है। और इस बात को बिल्कुल याद रखिए, सारे इक्वल का मतलब ही होता है ए को आप डी भी बोल सकते हो, बी को सी भी बोल सकते हो, सी को ए भी बोल सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, ये तभी हो सकता है, इसलिए एग्जाम में ये नहीं देता है, वो जानता है कि सेकेंड क्लास का बच्चा भी आके सही मार के चला जाएगा, ठीक है, तो ये गलती वो नहीं करता है एग्जाम में। ये अगर इक्वल का देता है तो आइदर और केस, जब हम लोग नेक्स्ट सेशन में उसको पढ़ेंगे तब समझेंगे, ठीक है। चलिए आते हैं, हम एक एग्जाम्पल बड़ा सा ले लेते हैं और देखते हैं कि कैसा कैसा क्वेश्चन बन सकता है। A greater than B greater than C equals to D less than E greater than F equals to G greater than H, ठीक है। ये हमारा हो गया, एक बड़ा सा ले लिया, ये हमारा क्या है स्टेटमेंट। ये बाबू स्टेटमेंट में आपको गिवन है, ठीक है। इसके बेस पे आपसे कंक्लूजन पूछा जाएगा, कंक्लूजन, और आपको जो कंक्लूजन दिया रहेगा उसमें आपको बताना रहता है कि कौन सी बात सही है कौन सी बात गलत है, उसको टिक करना रहता है। ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। लेकिन ये तो खैर मैंने एग्जाम्पल समझाने के लिए इतना बड़ा दिया, इतना बड़ा देता नहीं है, छोटा छोटा एग्जाम्पल रहता है, ठीक है। चलिए कंक्लूजन में मैं दे देता हूँ दस कंक्लूजन, आप लोग जल्दी जल्दी बताना कौन कौन सा सही कौन कौन सा गलत। अगर एक नंबर कंक्लूजन आपसे पूछूं ए ग्रेटर देन डी, दूसरा बोलूँ डी लेस देन एफ, तीसरा बोलूँ एफ ग्रेटर देन सी, चौथा बोलूँ एच लेस देन एफ, पांचवा बोलूँ बी ग्रेटर इक्वल्स डी, छठा बोलूँ ई ग्रेटर डी, ये तो खैर है ही, ई ग्रेटर बी, सातवां बोलूँ जी लेस देन ई, आठवां बोलूँ C less than F, ninth H less than A. चलिए आपके पास नौ क्वेश्चन है, आपको सिंपल, अभी मैं मेन क्वेश्चन पे जा नहीं रहा हूं जो एग्जाम में किस पैटर्न पे क्वेश्चन आता है, अभी पहले प्रैक्टिस कर लें हम लोग सिंपल सिंपल क्वेश्चन पे, फिर चलेंगे उस पे भी, टेंशन नहीं है। चलिए देखिए, ये आपके पास एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसको देखकर आपको यहाँ पे कौन सा सही कौन सा गलत बताना है। जल्दी फटाफट आप लोग जो भी वहाँ उस साइड वीडियो देख रहे हैं आप फटाक से रोकेंगे और इसको टिक और गलत कर लेंगे। अब मैं बनाने जा रहा हूँ और आप लोग मिला लेंगे, ठीक है। चलिए देखिए कितना सही और कितना गलत हो रहा है। आइए, हमें कहाँ जाना है, ए से डी तक जाना है। अभी गौर से देखिए, ए से डी तक जाने में इधर से खुला हुआ है, खुला हुआ है, यस इक्वल, इन तीनों में से बाबू क्या निकल के आता है, देखो तो ये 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 रहता है तो क्या निकलता है, ग्रेटर निकलता है कि नहीं? अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि नहीं, जल्दी बताइए हाँ या ना। चलिए नेक्स्ट, डी से एफ जाओगे या एफ से डी जाओगे, जल्दी पहले ये डिसाइड कर लो। ओके, एफ से डी जाएंगे, आइए एफ से डी आइए। एफ जो है खुला हुआ होना चाहिए और एफ का जैसे ही डी तक आओगे फर्स्ट में ही ये क्या गेट निकल गया है, ये गेट क्या है, एफ की तरफ बंद है। हमारा एफ की तरफ गेट क्या होना चाहिए था, खुला हुआ, हाँ या ना, पहले बताओ मेरे को। सबसे सिंपल, पहले ये देखो और समझो। ये मैंने बोला ना बड़े बड़े क्वेश्चन में आसानी से एलिमिनेट हो जाएंगे ऑप्शन और सही आंसर मार के आ जाओगे। गौर से देखो, एफ के साइड से यहाँ पे आंसर होना चाहिए खुला हुआ गेट, लेकिन एफ के साइड से यहाँ पहले जैसे ही डी तक जा रहे हैं पहले ही ये बंद हो गया। जैसे ही बंद हो गया पहले ही गलत करो ऑप्शन, नेक्स्ट पे चले जाओ। जैसे ही आपका दरवाजा बंद हो जाए नेक्स्ट पे चले जाइए, सिंपल सा, ठीक है। नेक्स्ट आइए, एफ से सी तक जाना है अगर हमें, तो देखिए तो एफ से सी तक जाने के लिए आइए, एफ से सी आना है। चलिए एफ से सी आने के लिए दरवाजा खुला हुआ, मैंने बोला पहले ही एकदम फिक्स कर लो, खुला हुआ दरवाजा, बंद हुआ नहीं कि गलत, हाँ या ना। नेक्स्ट, एच से एफ जाना है या एफ से एच आना है, जल्दी देखिए। तो अब फिर क्या, एफ से एच आइए। अगर खुले हुए दरवाजे की तरफ से एफ से एच जाते हैं तो इक्वल, हाँ हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, और ग्रेटर इक्वल भी रहे ग्रेटर, इन दोनों में से किसको प्रायोरिटी मिलती है बाबू, ऑब्वियसली इसको मिलती है। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, F is greater than H, हाँ या ना। अब इसमें किस साइड से जाओगे, बी के साइड से। बी से डी तक जाने के लिए चलो तो बी से डी, अभी देखो तो बाबू ये वाला साइन और ये वाला साइन, ये साइन ये साइन, इन दोनों साइन में से क्या निकल के आता है बाबू, ऑब्वियसली प्रायोरिटी इसको मिलती है ना। So this is the correct answer. अब नेक्स्ट आइए, ई से बी, दरवाजा खुला हुआ जिस साइड रहे ना बाबू, सिर्फ उधर से ही घुसना, बंद की तरफ से मत घुसना, ठीक है। चलिए अब ई के साइड से जाएंगे तो ई के साइड से बी तक के लिए आते हैं। तो चलिए ई के साइड से बी आते हैं। जैसे ही ई के साइड से आए दरवाज़ा खुला हुआ है, इक्वल है, आगे बढ़ सकते हैं। और यहाँ पे दरवाज़ा क्या हो चुका है, बंद हो चुका है। और जैसे ही दरवाज़ा बंद हो जाए ना बाबू, हम आंसर को गलत कर देते हैं, हाँ या ना। नेक्स्ट, जी से ई नहीं जाके क्या करेंगे, ई से जी आएंगे। ई से जी, ई के तरफ दरवाजा खुला हुआ है और इक्वल है, तो इसका मतलब क्या है बाबू, सही है। सी से एफ की तरफ नहीं आके एफ से सी की साइड आएंगे। एफ से सी की साइड आने के लिए दरवाजा पहले ही बंद हो चुका है, सो हमारा क्या है ये गलत, हाँ या ना। नेक्स्ट, अभी देखिए 3 और 8 ये दोनों सेम है कि नहीं, जस्ट उल्टा किया हुआ था, देखिए गौर से, हाँ या ना। नेक्स्ट, एच लेस ए, तो इसमें किधर से, एच की साइड से जाओगे, अगर अभी भी जा रहे हो ना तो फिर सर पटक लो अपना, ठीक है। किधर से आना है हमें? ए के साइड से आना है, ए से एच की तरफ। सो ए से एच की तरफ अगर हम जाते हैं तो हमारा दरवाज़ा खुला हुआ होना चाहिए। खुला हुआ है, खुला हुआ है, इक्वल है, बंद हो गया, इसका मतलब ये क्या है? गलत। हाँ या नहीं? इसको अगर आप लोग समझे हो तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइएगा, हाँ अच्छे से समझ में आ रहा था, अच्छा बताया आपने, ठीक है। ये बात समझनी ज़्यादा ज़रूरी है, ये क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यही बेसिक है। अगर यही क्लियर नहीं हुआ बाबू तो फिर अच्छे क्वेश्चंस पे दिक्कत हो जाएंगी। ओके, चलिए, अगर आप लोगों ने अच्छे से समझ लिया तो मैं इसे इरेज कर रहा हूं और एक और स्टेटमेंट देने के बाद कुछ और क्वेश्चंस पे हम लोग डील करते हैं। चलिए चलिए, अगर हमारा स्टेटमेंट रहा P equals to Q greater than R less than S less than equals to T greater than U greater than V, clear है? कंक्लूजन यहीं से मैं आपको लिख दे रहा हूं। Number 1, P is greater than R, दूसरा T is greater than V, तीसरा T is greater equals to R, चौथा T is greater V, ये तो ग्रेटर इक्वल कर दीजिए इसको, ठीक है। 5, V is less than S, 6, S is greater Q, 7, R is equal to P, 8, T is greater R, 9, T is less Q, ठीक है। फटाफट आप लोग इसे रोकेंगे अपने स्क्रीन पे और फटाफट इसको बनाएंगे, क्योंकि अब मैं जब आंसर करूंगा तो आप लोग मिलाएंगे उसके बाद और देखेंगे आपका सही हो रहा है या गलत हो रहा है। आइए देखें, सबसे पहले P से R तक जाना है क्योंकि इस साइड गेट खुला हुआ है। P से R तक जाइए, P से R तक आने में इक्वल और ग्रेटर मिला, हाँ या ना? और अगर ये मिला तो इन दोनों में से किसको प्रायोरिटी मिलती है बाबू? इन दोनों में से ऑब्वियसली इसको मिलती है। So answer will be correct, हाँ या ना? नेक्स्ट, T से V तक जाना है क्योंकि गेट इधर से खुली हुई है। T से V, देखिए दोनों साइड गेट खुली हुई है, इसका मतलब ये भी क्या है, बिल्कुल सही। T से R तक जाना है, देखिए तो T से R तक जाना है तो T के साइड गेट खुला हुआ होना चाहिए और इक्वल भी आना चाहिए। देखिए ये दोनों साइन है और इन दोनों साइन में से प्रायोरिटी किसको मिल जाता है बाबू? इसको मिल जाता है ना, बताइए। और यहाँ पे ये वाला साइन दिया है तो आप ही बताइए सही या गलत। तो ये वाला क्या हो गया बाबू? गलत। ये कब सही हो जाता बाबू बताइए, तो ये कब सही हो जाता? अगर इसी जगह पे ये साइन रहता, हाँ या ना?
अगर इसी जगह पे ये साइन रहता तो ये दोनों सेम साइन है, T greater than equals to R, हाँ या ना। चलिए नेक्स्ट, अब इसकी बात करते हैं T greater equals to B। अगर टी ग्रेटर इक्वल, यहाँ तो साइन वो है ही नहीं, इसका मतलब ये क्या है, गलत, हाँ या ना। नेक्स्ट, भी से एस तक नहीं जाके किससे जाएंगे, एस से भी तक। आइए एस से भी तक जाने के लिए हमें क्या करना होगा, देखना होगा गेट खुला हुआ, पहले ही गेट बंद हो चुका है। देखिए इसी जगह गेट क्या हो चुका है, बंद हो चुका है। और जैसे ही गेट बंद हो जाता है तो हम भी गेट बंद कर लेते हैं अपना, गलत कर देते हैं उसे। अब एस से क्यू नहीं जाके किससे जाएंगे, क्यू से एस तक जाएंगे। आइए क्यू यहाँ है, एस यहाँ है, क्यू से एस तक जाने के लिए गेट खुला हुआ है, यहाँ पे गेट बंद हो गया, भैया हम नहीं जाएंगे, बात है हो गई है क्लियर एकदम, ठीक है। चलिए next, R equals to P, R equals to P और इक्वल्स टू टू की तो एकदम बात पहले ही बोल देना, वो तभी हो सकता है जब सभी जगह क्या हो, इक्वल हो। सो ये वाला तो बिल्कुल गलत हो गया, हाँ या ना भैया। ध्यान से देखो, T greater R, T greater R, T से आर तक जाना है क्योंकि इधर से गेट खुला हुआ है, टी से आर तक जाइए, यस। इन दोनों में से प्रायोरिटी किसको मिलती है, ऑब्वियसली इसको मिलती है। So T greater R is the correct answer. T less Q क्या होगा, इधर से जाएंगे या इधर से आएंगे, पहले ही क्लियर कर लो, यानी क्यू से टी तक आएंगे, क्यू से टी तक, यानी क्यू यहाँ है, टी यहाँ है, क्यू से टी तक खुला हुआ है, बंद हो गया भैया, जैसे बंद हो गया इसका मतलब हमारा दरवाजा भी बंद है, क्लियर है, ठीक है। ये बात आप लोगों को क्लियर हुई या नहीं पहले ही बता दीजिए, अच्छे से बताइए, सही हुई कि नहीं, ये बातें क्लियर हुई कि नहीं अच्छे से, ये सारा कंसेप्ट, ठीक है। अगर ये कंसेप्ट क्लियर हो गया है तब हम लोग आगे बढ़ेंगे, चलें आगे। चलिए नेक्स्ट, तो हम लोग आगे भी और देखते हैं हमारे कुछ क्वेश्चंस को, फिर आगे बढ़ेंगे। आइए बच्चों, अब कुछ उस टाइप के क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करते हैं जो कि एग्जाम में आता है। अभी तो हमने एक लाइन में लिख दिया था, चलो ठीक है, उस टाइप के भी क्वेश्चन कभी-कभी आ जाते हैं एग्जाम में, लेकिन एक्चुअल एग्जाम में ऐसे आते हैं। वो क्या करते करते हैं, छोटे-छोटे स्टेटमेंट आपको दे दिए जाते हैं, स्टेटमेंट रहेंगे लेकिन वो तीन कॉमा कर करके कर करके कर करके वो तीन चार स्टेटमेंट आपको दे देगा और उसके बाद कंक्लूजन देके आपसे ऑप्शन बिल्कुल यही फिक्स रहेगा, चाहे जो हो जाए बाबू, ऑप्शन चेंज नहीं होने वाला, ऑप्शन यही पांच में से कोई आंसर होगा, ठीक है। अभी हमने आइदर और का केस पढ़ा नहीं है, इसलिए मैं आपको अभी वो क्वेश्चन प्रैक्टिस में दे नहीं रहा हूं। अभी हमने जो पढ़ा है यही चार में से कोई आंसर होगा। सो चलिए देखते हैं। तो देखिए, कभी भी एग्जाम में ऐसा ना हो कि अलग-अलग स्टेटमेंट दिया रहे और आप बैठ के वहां उसको जोड़ने लग जाएं। अगर आप जोड़ने लग गए तो सिलेक्शन 100% श्योर है कि आपका कभी नहीं होगा। आप देखोगे और आंसर मारोगे। और अब वो वाला यहाँ काम आएगा जो हमने सीखा था कि गेट के जिस साइड गेट खुला रहता है उस साइड से जाना चाहिए और बंद तक जाना चाहिए। जल्दी जल्दी एलिमिनेट करेंगे। देखिए कैसे जल्दी से इसको बनाया जाए क्वेश्चन को। देखिए अगर देखें इस क्वेश्चन को देखिए तो कंक्लूजन नंबर वन, जी से डी जाना है ना, ठीक है, तो जी से डी जाइए। जी से डी, हमारा जी कहाँ है यहाँ, यस, गेट इस साइड खुला हुआ है, खुला हुआ है, खुला हुआ है, ई तक आए और ई किसके बराबर है, डी। इसका मतलब ये बात क्या है, बिल्कुल सही है, हाँ या ना बोलिए।
चलिए अगर सही दिख रहा है तो चलिए दूसरा, डी से बी जाओगे या बी से डी, पहले ही बता दो मुझे जल्दी से, एकदम इस पे एकदम प्रैक्टिस कर लो आप लोग कि ऑलवेज हमें खुले हुए गेट के साइड से आना है, यानी बी से डी जाना है। बी से डी जाना है तो चलिए बी किसके बराबर है, सी, और सी किससे बड़ा है, डी से। इक्वल और ग्रेटर, इन दोनों में ये जो साइन रहता है इन दोनों में से क्या निकल के आता है, तो क्या हम लोगों ने नहीं सीखा है ये निकल के आता है, जल्दी से बताइए। सो बोथ, यानी हमारा आंसर क्या होने वाला है, 5 नंबर। हाँ या ना बोलिए बच्चों। चलिए बच्चों अब आपके सामने जो क्वेश्चन है वो एन आई ओ सी एल का जो पेपर होता है उसके एक ऑफिसर स्केल का पेपर है और उसमें से आया हुआ ये है 5 क्वेश्चन, अभी वही देखेंगे हम लोग। चलिए देखिए आपके सामने क्वेश्चन तैयार है, स्टेटमेंट दिया हुआ है और कंक्लूजन दो है, इसी में से कोई आंसर होने वाला है। चूंकि हमने अभी तक आइदर पढ़ा नहीं है तो हमारा उसमें से आंसर नहीं है, हमारे चार ऑप्शन में से ही आंसर है। बहुत ध्यान से अभी जो कंसेप्ट जिस तरह सीखा है वैसे ही लगाइएगा, अभी भी वो गलती मत करिएगा कि बैठ के उसे जोड़ते रहिएगा, फिर बोल रहा हूँ ना सिलेक्शन कभी नहीं हो पाएगी। तो सीखिए पहले, इतना जो अभी तक भाषण दिया है मैंने इससे पहले उसे समझिए कि क्यों दिया है, किस तरह दिया, उसका एप्लीकेशन कैसे करना है। आइए और इस पर देखते हैं जल्दी से। चलिए अगर देखें तो देखिए कहाँ से कहाँ तक जाना है, ए से एक्स जाना है ना, क्योंकि खुला हुआ गेट इधर ही है, यानी ए से एक्स जाने के लिए यहाँ से शुरू करेंगे। ए से पी इक्वल है, ग्रेटर है, यानी अभी भी जा सकते हैं टी तक, और टी से एक्स, हाँ या ना, बिल्कुल सही, क्योंकि सब तरफ गेट क्या है, खुला है, और सब तरफ गेट खुला हुआ है, और ये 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 तीनों साइन रहता है तो क्या निकल के आता है, ये वाला साइन। हमने सीखा है कि नहीं, जल्दी बताओ बच्चों, है कि नहीं। चलिए next, P less than B है तो आपको किधर से जाना बेहतर होगा, जो हमने सीखा है वही बताइए, यानी हमें ऑलवेज किधर से जाना है, जिस साइड से गेट खुला हुआ है, यानी बी के तरफ से पी के लिए जाएंगे। चलिए बी के साइड से पी के लिए जाने के लिए दो ही तरीका है, या तो इक्वल टी हो गया तो टी का यहाँ गेट बंद हो गया, देखिए टी के साइड से गेट बंद हो गया तो ये वाला रास्ता नहीं अपनाएंगे। आइए बी के इधर से जाते हैं तो बी भी से बड़ा, यानी गेट खुला हुआ है, लेकिन भी इसके अलावा कहीं और है, देखिए तो कहीं और है, नहीं जा सकते। इसका मतलब ये गलत, हमारा आंसर, हमारा ऑप्शन कौन सा है, ओनली वन फॉलो। हाँ या ना, जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए बच्चों, हाँ या ना। आइए दूसरा क्वेश्चन जो पूछा गया था आपके सामने यहाँ पे बोर्ड पे ऑलरेडी रखा हुआ है, ऑप्शन वही चार में से कोई हो सकता है क्योंकि आइदर हमने अभी तक पढ़ा नहीं है। चलिए जल्दी से देखिए और फटाफट आंसर करिए। देखिए ये सब क्वेश्चन स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आता है, फालतू क्वेश्चन करवाने से ऐसे भी फायदा नहीं है। जो कंसेप्ट सीखा है उसका एग्जाम के क्वेश्चन पे बैठता है अच्छे से कि नहीं, वो वाला कंसेप्ट वही इंपॉर्टेंट है, और जल्दी जल्दी बना सकते हैं कि नहीं। चलिए देखते हैं, एस से जेड तक जाना है ना, चलिए एस से जेड तक जाना है तो चलिए एस से शुरू करते हैं। एस से कहाँ जाएंगे, यू, यू से कहाँ जाएंगे, भी। लेकिन क्या भी इसके अलावा मार्केट में कहीं है? नहीं, लेकिन यू तो है ना मार्केट में। कहाँ, एस से यू गए और यू जो है हमारा किससे बड़ा, क्योंकि खुला हुआ गेट देखना है, इधर बंद हो गया तो इधर देखना ही नहीं है, जेड तक पहुंच ही नहीं सकते, इसका मतलब ये वाला ऑप्शन हमारा क्या है, गलत है। देखिए सिर्फ खुला हुआ गेट और बंद गेट, और कुछ मत देखिए बाबू, ठीक है। बंद हो गया तो ऐसे ही गलत हो जाएगा, खुला रहेगा तो उसमें बस देखना है कि किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। चलिए दूसरा देखते हैं, डब्ल्यू से वाई तक जाना है ना, तो चलिए शुरू करते हैं। डब्ल्यू यहाँ है, डब्ल्यू किससे बड़ा है, जेड से बड़ा है, और देखिए ये खुला हुआ गेट है, यानी इधर भी खुला हुआ गेट देखिए मिला कि नहीं, यानी अगर ये ऐसे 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 चलता तो पहुंचता कि नहीं। गौर से देखिए, डब्लू गेट खुला हुआ, जेड गेट खुला, गेट खुला हुआ, वाई तक, हाँ या ना। इसका मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, टू। आइए बच्चों हमारे तीसरे क्वेश्चन पे चलते हैं और फटाफट आंसर करेंगे बाबू, सब लोग फटाफट आंसर करेंगे, बिल्कुल लेट नहीं। आइए देखते हैं, भी से एस जाना सही होगा या एस से भी। पहले ही कंक्लूजन पे चले जाइए, एस से भी पे जाना जरूरी है। चलिए एस पे चलते हैं, एस यहाँ है हमारा, और एस किससे भरा है, यानी ये गेट किस साइड खुला हुआ है, इस साइड, यानी वाई की तरफ गेट खुला हुआ है, और हमें जाना तक कहाँ पे है, भी पे, यानी वाई की तरफ गेट अगर खुला हुआ है तो देख पहुंच जाते हैं वाई तक, और वाई की तरफ गेट खुला हुआ एक्स, एक्स की तरफ गेट खुला हुआ पी, और देखिए पी यहाँ पे है, और पी किसके बराबर है, जल्दी बताइए, V, P is nothing but V, यानी यहाँ अगर पी है, ये भी है, तो इस पी के जगह भी रख दें तो कोई गलत थोड़ी हो जाएगा, यानी एस जो है भी से क्या है, बड़ा है, हाँ या ना, यानी कि ये भी हमारा क्या है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट गौर से देखिए बाबू, बिल्कुल गेट खुलने का और बंद होने का कंसेप्ट है, nothing but, nothing but gate open and close, और कुछ नहीं है। चलिए टी से आर आना है ना, ना कि आर से टी चले जाना, टी से आर आना है। चलिए टी यहाँ है हमारा, टी किससे बड़ा है, यानी गेट किससे किस तरफ खुला हुआ है, वाई की साइड, वाई किससे बड़ा है, गौर से देखिए, ये यानी वाई, वाई किससे, पी से बड़ा, और पी किससे, आर से वाला, शो दोनों, यानी हमारा आंसर क्या होने वाला है, बोथ। हमारा आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा है, फाइव। हाँ या ना बोलिए बच्चों, अच्छा क्वेश्चन था कि नहीं। चलिए बच्चों हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए देखिए और क्वेश्चन को सॉल्व करिए, देखिए और क्वेश्चन को सॉल्व करिए। पेन पेपर का तो कोई यूज ही नहीं है, सिर्फ आपका दिमाग काम करते रहना चाहिए। उसके बाद कोई भी क्वेश्चन inequality में आपसे थर्टी सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगेगा पांच क्वेश्चन को बनाने में। मैं कह रहा हूं अगर अच्छा प्रैक्टिस रहेगा तो क्वेश्चन को यूं देखोगे और यूं बना के आ जाओगे, और फिर बोलना मुझे कि हाँ सर आपने कुछ पढ़ाया है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ एच से सी जाना ज़्यादा जरूरी है या सी से एच? ऑब्वियसली सी से एच जाना ही हमारे लिए बेहतर है, यानी सी से एच जाने के लिए हमें यहाँ पकड़ना होगा। देखिए तो सी से एच जाने के लिए सबसे पहले ही गेट बंद हो चुका है कि नहीं, इसके अलावा सी कहीं है बाबू? अरे बाबू खेला खत्म, गलत।
चलिए नेक्स्ट, एच से डी जाना है ना, चलिए एच पे आते हैं। एच से डी जाने के लिए यहाँ पे क्या है, ग्रेटर इक्वल, ठीक है। आई, आई कहीं है नहीं है, इसका मतलब हमें किसका सहारा ला-, लेना होगा, ई का। चलिए एच ई के बराबर है, ई क्या डी से बड़ा है, देखते हैं। ई तो यहाँ पे भैया डी से क्या छोटा, अरे भैया गेट क्लोज हो चुका है ई के साइड, खत्म। Answer will be 4, neither 1 and not 2, neither 1 not 2 is the answer. भाई जल्दी बोलो, अगर अच्छा लग रहा है तो बिल्कुल आगे बढ़ते चलो। चलो चलो भैया, लास्ट क्वेश्चन उस पेपर का भी था inequality का, और लास्ट क्वेश्चन हमारे इस सेशन का भी है। अगर आप लोगों ने अच्छे से सीखा है तो ये one of the best question है, इस पर जल्दी से ट्राई कीजिए और जल्दी से आंसर निकाल के बताइए, जल्दी से बाबू, जल्दी से। चलिए आप लोग वहाँ बनाइए और हम यहाँ पे देखते हैं, मिलाते हैं दोनों सही होते हैं कि नहीं। चलिए यहाँ पे किस पे, किस साइड से जाना जरूरी है, बी के तरफ से पी के लिए। चलिए बी को पकड़ते हैं यहाँ पे बाबू, बी के साइड से पी हमको खुला हुआ होना चाहिए, तो ए के साइड देखेंगे भी नहीं, हम किसके साइड देखेंगे, सी के साइड। तो सी आ गया यहाँ, सी कहीं पे और है बाबू, गौर से देखो तो मार्केट में कहीं है क्या, नहीं है, खेल खत्म बाबू। पहला देख रहे हो कितनी आसानी से ऑप्शन एलिमिनेट हो जा रहा है। अब चलो एस से ए की साइड आना है ना बाबू, बहुत ध्यान से देखना, एस से ए की ओर जाना है तो एस और ई के साथ जिसका रिलेशन होगा उससे ए तक पहुंचेंगे और आंसर निकाल देंगे। चलिए एस से इधर आएंगे तो आंसर हम पहुंच नहीं पा रहे हैं, पी इसके अलावा कहीं है नहीं, क्यू इसके अलावा कहीं है नहीं। चलिए ई का सहारा लेंगे, एस और ई कोई अलग तो नहीं है, दो जिसमें एक जान है बेचारा, यानी एस और ई एक है तो ई के साथ जोड़ हो रहा होगा वही एस के साथ। सो एस से ए तक आने का मतलब है ई से ए तक पहुंच गए, मतलब खेल खत्म, यानी ई तक आइए, यानी ई यहाँ है, ई के साइड से गेट खुला हुआ होने की तरफ जाएंगे, ना कि डी के साइड, यानी ये वाला रास्ता अपनाएंगे नहीं, इधर चलेंगे। इधर गए तो यस गेट खुला हुआ है बी तक, और बी, बी के साइड से हमारा क्या है, बी से ए तक। देखिए बी से ए तक जाने के लिए हमारा गेट क्या हो चुका है भैया, क्लोज हो चुका है। और जैसे ही क्लोज हो गया तो क्या ये सही होगा या गलत, जल्दी बताइए तो बाबू, सही होगा या गलत, जल्दी बताइए। सो, हम लोगों ने देख लिया हमारे पांचों क्वेश्चन को। सो, इसका भी आंसर समझ में आ ही गया आप लोगों को, कौन सा ऑप्शन होने वाला है, 4, नीदर 1 not 2। सो हमने देखा ये inequality का बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन था, खराब क्वेश्चन आपने नहीं बनाया, जो भी प्रैक्टिस किया है अभी जो हमने सीखा है उस पर सारे अच्छे क्वेश्चन पे प्रैक्टिस किया है। इससे बेहतर क्वेश्चन नहीं मिलने वाला है आपको एग्जाम, प्रीलिम्स के एग्जाम में इससे अच्छा क्वेश्चन नहीं मिलने वाला है। सो इससे ईजी ही मिलेगा, सो डोंट वरी। और भी प्रैक्टिस करेंगे अगर आप लोग चाहते हैं तो। इसके अलावा अभी नेक्स्ट सेशन में हम लोग आइदर और को भी डिस्कस करेंगे, अभी बा-, बहुत कुछ बाकी है inequality में, ठीक है। हम बोले तो हम लोग बिल्कुल थर्टी सेकेंड में पाँच क्वेश्चन बना जाना है, एक मिनट भी नहीं लेना है बाबू, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिला हुआ होगा, जिन्होंने ऑलरेडी कभी पढ़ा हुआ है inequality उन्हें भी कुछ सीखने के लिए मिला हुआ होगा, कुछ अच्छा सीखे होंगे। देखिए सिंपल सी बात है, जो ब्लैंक है, जिन्हें कुछ नहीं आता था इसमें, वो तो बिल्कुल ये अपनाएंगे रास्ता। जिन्हें आता था, अगर उनके रास्ते से ज़्यादा टाइम लग रहा है तो ये रास्ता अपनाइए और इस पर प्रैक्टिस करिए, जल्दी बनेगा, आप देखिएगा आपको फ़ायदा होगा, ठीक है। इसके अलावा बाकी आप लोग जिस तरह रिस्पॉन्स कर रहे हैं उसी तरह करते रहिए। इस लिंक को जितना से जितना ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो करते रहो, सब लोगों तक पहुंचाओ, क्योंकि हर उस बंदे तक या बंदी तक जाए ये लिंक जो ज़रूरतमंद है, ठीक है, जिसको ज़रूरत है, जो पढ़ना चाहता है लेकिन वो पढ़ नहीं पा रहा है, ठीक है, हर लोगों तक ये पहुंचाओ, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो इसको करो, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, अच्छा से अच्छा कंटेंट दूंगा आपको, कोशिश करूँगा बेस्ट आपको बनाऊँ एग्ज़ाम के पेपर पे, बस इतना ही समझ लो, ठीक है। आप जाओ और एग्ज़ाम फोड़ के आ जाओ। सो तैयार रहो आगे के आने वाले वीडियोस के लिए भी, और भी कुछ कुछ सोच के रखा है, आगे मैं आपको नोटिफाई करूँगा। So again thank you so much for your great response. इसी तरह बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much. और जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, खुश रहें, आबाद रहें। फिर मुलाकात होगी दोस्तों, नमस्कार।